हैलो स्टेंट कैसे आप मैं सुनिला रंसर एक वाफ फिर आपसे मुखातिव हूँ आज के इस वीडियो में हम आपसे यूथ इन नाजी जर्मनी नाजी जर्मनी में जो यूआ थे उनकी स्थिती क्या थी इस विशे पर आपसे डिसकस करने वाला हूँ और इससे पहले आप नफर्त की भावना वहां के जर्मानस में फैलाई थी और किस तरह से उनके साथ अत्याचार किये गए थे उनकी हत्याएं की गई थी उन्हें घेटोज में रहने के लिए विवस किया गया था और घेटोज से ले जाकर कि उन्हें पोलेंड के कंसंट्रेशन कैप में ले जाक करके मार दिया गया था सवाल यह है कि क्या जर्मनी के सारे लोग अखिर मूख दर्सक क्यों थे जर्मनी के अगर 100% लोग हिटलर के इस बात से शहमत नहीं होते तो क्या यह संभव था जिने इसके लिए जरूरी था कि जर्मन के जो बहुत शंक्यक लोग हैं उनमें यहुदिय के प्रतिन नफरत की भाव को भढ़ना और इसके लिए हिटलर ने वाकाइदा बच्चों के मन मस्तिस्क में जो जर्मन बच्चे थे उनके मन मस्तिस्क में यहुदियों के प्रतिन नफरत भढ़ने का काम सुरू किया था और यह काम किस तरह से सिलसेलावा ढंक से उन्हों न स्टेबलिस वनली वाइदा टीचिंग चिल्डेन ऑफ नाजी ऐडियोलोजी हिटलर कोई विश्वास था कि जर्मनी में अगर एक नाजी ऐडियोलोजी बच्चों को पढ़ाया जाता है तभी एक नाजी सोसाइटी की अस्थापना हो सकती है इसके लिए जरूरी था कि वह बच्चों को स्कूल के अंदर और स्कूल से बाहर और उसके घरों में समाज में सभी जगह बच्चे के उपर उसका कंट्रॉल हो और बच्चे सिर्व वही सोचें जो हिटलर चाहता था जो नाजी लोग चाहते थे what happens in schools in under naaisism, naazi के समय में इसकूलों में क्या हो रहा था देखे इसकूल जो होता है वह बच्चे का निर्मान करता है एक अच्छे नागरिक बनाता है उसके दिमाग में वह ची भढ़ा जाता है श्कूल में जो भड़ा जाता है वही जाकर के उसके लिए पूरे जीवन बना रहता है तो इस बात को हिटलर अच्छी तरह समझता था कि अगर बच्चे के मनमस्तिस्क पर श्कूल के समय ही नाजियों की स्रेश्टता जर्मन लोगों के स्रेश्टता की बात बताए जाए और यहूदियों के प्रतिन नफ्रत का भाव भरा जाए तो उसका काम चल सकता है और शभी स्कूलों को साफ किया गया था उसको पवित्र किया गया था अब साफ केस्ची से करना है तो गंदे लोगों से साफ करना है यहूदियों से साफ करना है प्यूरिफाय करना है इसका म सबसे पहले उसने स्कूल में जर्मन और ज्यूज के जो बच्चे थे उनको अलग-अलग बैटने पर विवस किया टीचर को तो निकाल ही दिया गया जो जीवज टीचर थे इनके साथ साथ जो फिजिकली हैंडिक कैप्ट जीवसी थे उनको भी स्कूल से बाहर कर दिया गया और 240 आते आते ऐसी सभी बच्चों को भी उस गैस चमबर में ले जाकर क उनको मार दिया गया गुड जर्मन चिल्डेन वर सब्जेक्टेड टू अफ नाजी इस्कूलिंग अ प्रोलोंग पिडियाड आफ आइडियोलोजी ट्रेइनिग जो अच्छे जर्मन बच्चे माने जाते थे उनको नाजी इस्कूलिंग प्रकडिया से गुजरना होता था और उनको नाजी आइडियोलोजी की ट्रेनिंग दी जाती थी अस्कूल की किताबें फिर से लिखी गई रेसियल साइंस वाज इंटोड्यूश तू जस्टिफाइड नाजी आइडिया अफ रेस और एक नए विशय के रुप में रेसियल साइंस को इंटोड्यूश किया गया और इस विशय को इंटोड्यूश करने का में मकसद ये था कि नाजी आइडिया को सही ठाड़ाया जा सके जो रेस के संबंद में उनके थे A stereotype about Jews were popularized even through the maths classes. Children were taught to be loyal and some massive hat Jews and worship Hitler. बच्पन में ही जो बच्चे थे उनके खिलाफ उनके दिमाग में एधारना बना दी जाती थी. यहां तक कि math जैसे बिशय में भी उनके खिलाफ इधारना बना दी जाती थी. बच्चे के दिमाग में डाल दिया जाता था, उन्हें शिखा दिया जाता था कि वे यहूदियों से घरना करें और हिटलर की पूजा करें. जो बच्चे थे उनके बच्पन में ही जो खेल जिसे अस्परधाएं थी, उनमें भी जो हिंसा और आक्रमक्ता भर दी जाती थी. खेल के मादम से भी बच्चों में आक्रमक्ता और हिंसा का भाव भड़ा जा रहा था. हीटलर विश्वाय था कि जो बच्चे को मजबूत दिलवाला ताकतवर और मरदाना बनाता है. बच्चे को फिर से और रियागनाईज किया गया एक नेशनल सोसलिज्म का भाव पैदा करने के लिए उनमें ऐसे सिच्छा दी जा रही थी और उन्हें इसके प्रती जिम्मेबार बनाया जा रहा था. जो दस बस के बच्चे होते थे उनको ही जंग वॉल्क नामक संस्था में सामिल कर दिया जाता था. जंग बोल्क नामक से एक संस्था थी जो 1922 इस्वी में बनाई गई थी और इसमें 14 वर्ष से उपर के बच्चे को सामिल किया जाता था बाद में जंग बोल्क को हिटलर यूद के नाम से जाना गया बना दिया गया चेंज कर दिया गया उसके नाम को और इसमें यह सिखाया जाता था learn to worship war कि यूद की पूजा करें glorify aggression and violence condemned democracy and had huge communists and gypsies and all those categorized as undesirable तो यह हिटलर यूद नामक जो organization था इसमें यह सिखाया जाता था कि वे यूद का भाव रखें और आक्रमक्ता और violence उसमें भड़ी जा रही थी इसके साथ साथ लोगतंत्र के प्रती नफरत इनके साथ साथ जो यहूदी थे जिपसी थे उन सभी लोग जो undesirable लोग थे उनक जुद का भाव इस हिटलर यूद नामक संस्था के बच्चेों में भड़ी जा रही थी नाजी यूद के बाद जब बच्चे 18 साल के हो जाते थे तो उनको labor service जोईन करना पड़ता था और labor service जोईन करना पड़ता था और जब 18 साल के हो जाते थे तो नाजी आर्मी में उनक यह श्कूल है देखे यहाँ पर एक बच्चा बता रहा है कि जो यहुदी होते हैं उनकी नाक अंग्रेजी के 6 लेटर जैसे होते हैं यहाँ पर देखे क्या होता है जो यहुदी टीचर थे और बच्चे थे उनको इस्कूल से निकाल दिया जाता था उसी को इस चेत्र में दिखाया जा रहा है यह चेत्र 1936 में एलिवडा वेवडर नियूरेंबर्ग में बनाया गया था दे यूथ लीग आप दा नाजीज वाज फॉन्डेट इन 1922 फूर येर्स लेटर इट वाज रिनेम्ड हिटलर यूथ मैं पहले ही बता चुका हूँ कि जो यूथ लीग था जिसको जंग वोल्क कहा जाता था उसके अस्थापना 1922 सिस्वी में की गई थी चार साल के बाद जंग वोल्क का नाम बदल करके हिटलर यूथ कर दिया गया लोगों को एक करने के लिए नाजी कंट्रॉल उस पर स्थापिद रखने के लिए एक सेस्टमेटिक तरीके से जितने भी दूस्रे संस्थाएं थी नाजी यूथ के अलावा जो हिटलर के समर्थ तक थे उनके खिलाप उनके अलावा जितने भी उनके खिलाप काम करने वाली और उसको एक-एक करके समाप्त कर दिया गया तो इस वीडियो में हमने जो युवाओं की स्थिती थी जर्मनी में उसको देखा और हम इसे समझ सकते हैं कि जब बच्चपन से ही बच्चे में किसी के प्रतिग्रणा का भाव बढ़ रहा जाएगा और जब किसी ब्यक्ति को इसे ही बनेंगे और यही कारण था कि हिटलर अत्याचार की सभी सीमाओं को पार कर सका था आएए देखते हैं कुछ अलग अलग लोगों की राय जो नाजी जर्मनी की हालत उसमें थी क्या वो कहते हैं एक फ्रॉम सेरर नामक बढ़ती थे फ्रॉम डवलु शेरर उन्होंने इसमें उन्होंने क्या लिखा है उन्हों लिखा है और ब्वाइज बीट्विन दा एजे एजेज आफ शीक्स और टेन वेंट प्रिलिमेंडरी ट्रेनिंग इन नाजी एडियोजी जो छह से दस बर्स के बच्चे थे इनको नाजी आडियोजी को ट्रेनिंग पाने के लिए आड़ इंड अफ ट्रेनिंग आड़ टू टेक दा फॉलोविंग ओथ आफ दा लोयल्टी अफ दा हिटलर और दस बर्स के बाद वो उन्हें हिटलर के प्रति वफादार रहने के लिए सपत लेना पड़ता था शपत में क्या होता था वो लिखता है इन दा प्रजेंस आफ ब्लड वेनर वीच रिपर्जेंस आबर फ्योडर इस रख्त द्वज की उपस्थिती में मैं यह सपत लेता हूं की आई स्वेर तो डिवोट अल मैं इनर्जीज और मैं स्ट्रेंथ इस दा शर्वाइबर अवर कांट्री अडॉल्ट विटलर हमारा पूरा ताकत हमारी पूरी एनर्जी हमारे सेवियर हमारे रच्छक जो देश के रच्छक हिटलर हैं उनके लिए होगा आई एम विलिंग एंड रेडि टू गीब अप माई लाइफ वार हिम मैं अपना जीवन उनके लिए देने के लिए तयार हूं इसलिए इश्वर हमें मदद करें चोच लिए हिटलर के प्रती बच्पन में ही लोगों में यह भड़ा जाता था उन्हें सपद दिलाई जाती थी कि वह हिटलर के लिए अपना जान भी देने को तयार हैं और बचेते मेंच के लिए जैसी तोचने लायक होता है हम उसके हाथ में एक जंडा थमा देते हैं चोटा सा जंडा थमा देते हैं इसके बाद वक्त आता है जब वह इश्कूल और इश्कूल के बाद हिटलर यूथ में सामिल होता है और मिलिटरी सर्विस में सामिल होता है लेकिन फिर भी हम उसको छोड़ते नहीं हैं हम उसको कभी छोड़ते नहीं है उसको तब तक उस पर नजर रखी जाती है भले ही वह पशंद करें या ना करें उसको अपने पर यहां पर आप देख सकते हैं यह जो जेविस चिल्डेन इनको डेट फैक्ट्री में ले जाये जा रहा है और मरने के लिए उहां जाने से पहले का यह चित्र है बड़ा दर्दनाक चित्र है यह दिजायरेवल चिल्डेन हैं हीटलर ऐसे बच्चे को पसंद करता था और जो इस तरह से जर्मन ब्लड वाले बच्चे होते थे उनकी मां को पुड़ा स्कृत भी करता था और यह देख सकते हैं अच्रण ब्लडड इंफैंट इस मदर ब्रिंग ब्रावट फ्रम अक्युपाइड यूरोप टू एनेक्स पॉलेंड फॉर सेटलमिंट यह कुछ बच्चे जो अपने मां के साथ इसको पॉलेंड भेजा जा रहा है यह यूरोप के जो मां होती उसे चिन करके इन अच्छे बच्चे को लाया गया है और इसको पॉलेंड में बसने के लिए भेजा जाता है तो इस तरह से आपने इस वीडियो में देखा कि हिटलर ये इस बात को जानता था कि बच्चे के मन मस्तिस्क पर बच्पन में जो बातें डाल दी जाती है वह उसके जीवन पर बना रहता है और इसलिए हिटलर ने हर अस्तर पर उसके लिए काम किया बच्चा जब जन्म लेकर के छे साल तक होता था तीन साल के बाद ही उस पर काम करना शुरू हो जाता था बच्चे के हाथे में जन्डा बे दिया जाता था और उसी जन्डे से उसको खेलना होता था और उसके बाद जब बड़ा होता था इसकूल बेजा जाता था स्कूल में हिटलर की लोयल्टी के वाले पढ़ा जाता था कि हिटलर मान है हिटलर हमारे देश के रच्चक हैं फ्यूडर हैं और फिर जो जिवस थे ब्लैक्स थे जिफ़सी थे उनके खिलाब नफरत के भाव भरे जाते थे जो स्कूल में उस समय यहुदी टीचर थे उनको न जो desirable बच्चे थे उनको पुरस्किर्ट किया जाता था जो यूरोप को पुछेत्रों से जर्मन बच्चे थे लाया गया था उसको पोले में बसाया गया और इस तरह से 10 साल के ओर में उनको सपत दिलाए जाती थी हिटलर के प्रति लोयल्टी की सपत दिलाए जाती थी और उनक वाँ कई चर्णों में 10 वर्स तक श्कूल के बाद 12 वर्स के बाद उन्हें लेवर कैम में भेजा जाता था और 14 साल के बाद हिटलर की यूथ विंग्स था उसमें उनको सामिल होना होता था और यहां इतना है इसके बाद उन बच्चों को जीवन भर उसकर कंट्रॉल रखा जाता था तो इस वीडियो में इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम आप से फिर मिलेंगे तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवसे लिखें अगर आप हमारे चैनल पर हैं नहीं हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें थैंक्स फॉर वाचिं हम क्या वोग्र ऍटाइब क्योंगे तो